किंग कोबरा वर्सिस मंगूस वो कावत तो आपने सुनी ही होगी कि एक बार को दोस्ट बुलाया जा सकता है लेकिन दुश्मन नहीं शायद ये कावत नहीं दोनों जानवरों के लिए बनाई गई है अब इस वीडियो को ही देख लीजे किंग कोबरा का जाने वाला इस साप आज इस नेवले के सामने भीगी बिली इतरा कैसे भी अपनी जान बचाने की कोशिश में लगा हुआ है किंग कोबरा जिसकी लंबाई 18 फीट तक बढ़ सकती है और जिसका जहर एक हाथी को भी चित कर सकता है आज इस छोटे से नेवले के सामने बहुत कमजोर दिखाई दी रहा है नेवला इस साप पर ऐसे हमला कर रहा है जैसे इसके लिए कोई जमीन पर रेंगने वाला चोटा सा कीड़ा हो साम के लिए पानी और कीचल में तेजी से बुढ़ना या चलना असान नहीं होता चालाख नेवला या इसी बात का फूरा फाइदा है इस लडाई को देखकर लगता है कि इन तोनों में से किसी एक की मौत तो आज निश्चित है जिस तरह नेवले ने साम को अपने मूँ में दबोच कर अदमरा कर दिया है साम के बचने की उमीद बहुत कम दिखाई दे रही है हालागि साम ने अपनी आखरी सास तक नेवले से रढ़ने की कोशिश की लेगे नंत में उसे अपनी जान नेवले को सौपनी ही पड़ती है जिसके बाद नेवला उसे पे रहमी से अपने मूँ में पकड़कर अपना भोजन बनानी की